नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों बात करूंगा टाटा स्टील के स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में मैं आप सभी के साथ जो शेयर करने जा रहा हूं वो मैं बता दूं, कल आ, मैंने आप सभी के साथ परसों के सेशन में एक वीडियो बनाई थी जहां मैंने आप सभी से कहा था कि इस स्टॉक में 14 सितंबर को होगा एक बड़ा एक्शन। कॉर्पोरेट मीटिंग थी कंपनी की, बोर्ड मीटिंग थी, किसके रिगार्डिंग थी? Issuance of NCD, unsecured NCD यानी नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। उसकी डिटेल सारी की सारी सामने आती हुई दिख चुकी हैं जो मैं आप सभी के साथ अभी शेयर कर रहा हूं। कल हमारे एक व्यूअर थे, वो भी पूछ रहे थे कि भाई आज जो बोर्ड मीटिंग थी उसका क्या हुआ। तो अभी अभी जो सामने आया सब कुछ वो मैं आप सभी के साथ शेयर करता हूं कि कंपनी किस तरीके से एनसीडी के द्वारा पैसे जुटा रही है, कितने जुटा रही है एंड क्या है लॉक इन पीरियड। तो चलिए दोस्तों, हम बिना किसी देरी के इसके बारे में बात करते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मार्केट से रिलेटेड हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज इसको लाइक कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। टाटा स्टील की बात करें तो अभी के हिसाब से इस स्टॉक की बात करूं तो लगभग 106.90 के लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है। लगभग 5 करोड़ शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं इस स्टॉक में एंड 7.9 करोड़ शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है। अगर मैं अपने व्यू की बात करूं तो कल के सेशन में मैंने इस स्टॉक में एक बाय रिकमेंडेशन भी दी थी अराउंड 108 के लेवल्स के पास। अभी भी मेरा व्यू बरकरार है। मुझे लगता है इस स्टॉक में जिसके ने भी मेरे कहने से 108 पे बाय करा है वो डेफिनेटली होल्ड करे, उसको एसएल दे रखा है हमने प्रॉपर। अगर आप अभी मेरे से पूछे तो मेरा अभी भी वही है, वही, वही व्यू है, लगभग 107 पे भी ट्रेड कर रहा है, यहाँ खरीदें, आपके लिए एसएल मात्र 3 पॉइंट का रह गया है। एंड पहला टारगेट 113, दूसरा 116 का, यानी कि आपके लिए रिस्क रिवॉर्ड बहुत अच्छा हो रहा है अब तो। तो ये ओवरऑल व्यू इस टाइम मेरा बन रहा है टाटा स्टील के स्टॉक को लेकर, उसके बारे में मैं बाद में बात करूंगा। पहले बात करते हैं जो ये एनसीडी कंपनी ने इशू करी है उसकी सारी डिटेल्स मैं देता हूं। सबसे पहले बता दूं, कंपनी अप्रूव्स 2000 करोड़ एनसीडी, यानी कि लगभग लगभग the board of director has the board of director of steel major Tata Steel has approved 20,000 fixed rate unsecured redeemable non-convertible debentures of face value 10 lakh each aggregating to rupees 2000 crore on private placement basis। तो आपको ये समझना जरूरी है, इस एनसीडी को दो भाग में डिवाइड करा गया है। चलिए उसके बारे में बता दूं। The board of director of the company announce the update at a meeting held on September 14, 2022 and specified that the company board approved the issue of debt securities in the form of non-convertible debentures. The NCD is expected to be issued in two different series. दो सीरीज में पहली series 1 debenture will be consist of 5000 NCD of face value 10 lakh each aggregating of rupees 500 crore. Total 2000 करोड़ की एनसीडी है, जिसमें से पहली सीरीज में लगभग पाँच हजार एनसीडी आएंगी दस की फेस, दस लाख की फेस वैल्यू वाली, जो कि 500 करोड़ रुपए की होंगी। और इसके बाद मैं आपको बता दूं सेकंड फेज की जो, अ, एनसीडी है, जो सेकंड फेज की एनसीडी है वो 1500 करोड़ की है। इनका टाइम फ्रेम भी कंपनी ने डिसाइड करा गया है, जो कि मैं आप सभी के साथ शेयर करता हूं। तो पहले तो आपको इतना समझना चाहिए कि 10 लाख की फेस वैल्यू पे आई है, पा-, टेन लाख की, अ, टेन लाख की फेस वैल्यू पे मैं आपको, अ, एग्जैक्टली बताऊं, the issue is divided into two series Tata Steel. In series 1, 5000 NCD of face value rupees 10 lakh each will be issued to, uh, raise an amount aggregating 500 crore. The, uh, second जो है, while the, while under, uh, the second series 15,000 NCD of face value 10 lakh each will be issued to raise another 1500 crore. यानी कि लगभग पंद्रह सौ एन, एन, अ, पंद्रह हजार एनसीडी अलग से आएंगी 10 लाख की फेस वैल्यू वाली, जो कि लगभग 1500 करोड़ जुटाएंगी, एंड पाँच हजार एनसीडी अलग आएंगी जिनसे 500 रुपए जुटाए जाएंगे, आप 500 करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे। इन दोनों, अ, सीरीज के लिए अलग-अलग टाइम फ्रेम भी सिलेक्ट करा गया है। जो पहली है यानी कि 500 करोड़ रुपए जिस सीरीज से कंपनी जुटा रही है उसके लिए लगभग जो टाइम फ्रेम रखा गया है वो इस सितंबर 2027 यानी 5 साल का फिक्स्ड टाइम फ्रेम है ये। और जो बड़ी वाली है उसके लिए 10 साल का है 2032 तक, यानी कि आप अगर पैसा देते हैं और 1500 करोड़ वाले में पार्ट करते हैं तो लगभग 10 साल तक होल्ड करना पड़ेगा एनसीडी को, एंड उसके बदले आपको कंपनी, अ, कुछ जो अमाउंट ऑफ रिटर्न होगा वो सिलेक्ट करेगी, वो यहाँ पे नहीं है अभी शो कर रहा, और वो 10 साल के लिए, और छोटे वाले में 5 साल के लिए प्राइवेट के लिए सब कुछ। तो ये ओवरऑल कंपनी की तरफ से खबर आती हुई दिख रही है, 2000 करोड़ का कंपनी पैसे जुटाने जा रही है। अब मैं बात करता हूं इस स्टॉक के ऊपर। ये मेरी तरफ से बाय कॉल है इस स्टॉक पे, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग आइडिया है। ये लगभग 104 के एसएल के साथ आपको बाय करना है एंड आपका टारगेट होगा 113 टू 116 का, और जिसके लिए आपको 104 का एसएल रखना है। लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए मेरी राय है लगभग 95 टू 100 के लेवल्स पे बाय करें एंड होल्ड करें इस स्टॉक को। तो ये मेरी वीडियो टाटा स्टील के शेयर को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.